So guys this was the last problem, this is the last problem in this beautiful video series. तो ये दो क्वेश्चन है एक साथ जो कॉम्प्रिहेंशन आया था। अब ये कॉम्प्रिहेंशन स्पेशल इसलिए हो जाता है क्योंकि ये विश्वासघात था बच्चों के साथ। बच्चों ने सोचा एसओटी तो आएगी नहीं, तो JEE Advanced वालों ने एसओ, प्योर एसओटी का क्वेश्चन दे दिया। प्योर एसओटी का क्वेश्चन दिया जो दिया, प्योर एसओटी का क्वेश्चन दिया जो दिया, ये और वो कॉम्प्रिहेंशन में और दे दिया, मतलब दो क्वेश्चन और दे दिए, छह नंबर का और दे दिया। आप समझ रहे हो मेरी बात को? तो ये वाला जो क्वेश्चन है ना, ये एस एल लोनी किताब से जो सौ साल पहले लिखी हुई है, सौ साल पहले ये किताब, ये क्वेश्चन लिखा हुआ है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, consider an obtuse angle triangle ABC in which the difference between the largest and smallest angle is pi by 2 and whose sides are in arithmetic progression. Suppose that the vertices of this triangle lie on the circle of radius 1. तो इसका मतलब इसका जो सरकम रेडियस है वो आपको 1 दे रखा है, ठीक है। अब देखिए आपसे बेसिकली देखिए दो चीजें पूछी थी, एरिया और इन रेडियस। मैं दोनों चीजें आपको निकाल के बताऊंगा। पहले डायग्राम बना लीजिए, एक ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल है, ठीक है, ये angle pi by two plus theta, ये एंगल थीटा, तो ये एंगल ऑब्वियसली कितना हो जाएगा, pi by two minus two theta. सबसे बड़ी साइड ए प्लस डी मान ली अपने, सबसे छोटी साइड ए माइनस डी मान ली, और ये साइड ए आ गई, करेक्ट। अब ऑब्वियसली साइन रूल लगाएंगे इसके अंदर, तो साइन रूल लगाएंगे तो कितना हो जाएगा, ए माइनस डी, फिर इसके सामने sine theta is equal to A upon sine pi by two minus two theta, मतलब cos two theta is equal to A plus D cos theta, और ये टू आर के बराबर होता है, तो ये टू के बराबर हो गया। अब ये इक्वेशन आई थी दोस्तों, ये इक्वेशन से कैसे होगा सॉल्व। अब देखो बेसिकली आपके पास दो इक्वेशन दो वेरिएबल है, है ना। अब मैं, मैंने इसमें रेशो का गेम खेला था, इन दोनों इक्वेशन को से मैं ऐसे लिख सकता हूँ A upon cos two theta को तो एज इट इज लिख दिया, न्यूमरेटर न्यूमरेटर ऐड किया, राइट, तो ये आ जाएगा। अब ए से ए कैंसिल, ठीक है, तो sine theta plus cos theta is equal to two cos two theta आ गया। अब इसको फैक्टराइज किया sine square theta cos square theta करके, तो बेसिकली आपका जो cos theta minus sine theta है वो हाफ आ गया, correct, cos theta minus sine theta आपका हाफ आ गया। अब यहां देखिए आप cos theta minus sine theta half है, इस इक्वेशन को सॉल्व करना है आपको, है ना, इस इक्वेशन को बेसिकली आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तो अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे ना, थोड़ा सा आप दिमाग लगाएंगे तो इसको स्क्वायर कर दो ना, one minus sine two theta one by four आ गया, तो साइन टू थीटा बेटा आपका कितना आ जाएगा, थ्री बाय।
राइट। मतलब sine theta into cos theta आपका थ्री बाई एट आ गया। अब मैंने एक ऐसी इक्वेशन सोची, माइनस माइनस लगा के, ऐसी इक्वेशन सोची जिसके रूट से कॉस थीटा और माइनस साइन थीटा, तो वो इक्वेशन ये आएगी ना, x square sum of roots और product of roots minus three by eight, correct. Minus sine theta और कॉस थीटा इसका रूट है, तो एक्स कितना आ गया, half plus minus under root of seven, है ना, मतलब one plus minus root seven by eight आ गया था, करेक्ट। तो आपका कॉस थीटा कितना आ जाएगा, one plus root seven by eight, और साइन थीटा कितना आ जाएगा फिर, root seven minus one by eight, ठीक है। इनफैक्ट फोर आएगा यहाँ पे, फोर और ये भी फोर आएगा, ठीक है ना। इसको आप सॉल्व कर लीजिए, फोर आएगा। देखिए अब डिफरेंस कितना आ गया, हाफ आ गया ना, डिफरेंस हाफ आ गया। तो ये साइन थीटा और कॉस थीटा ऐसा आ गया। अब देखो आप इसेंशियली आपको क्या दे रखा था, इसको और इस इक्वेशन को देखो, A plus D upon cos theta, A minus D upon sine theta is equal to two दे रखा है ना। फिर से इन दोनों को ऐड कर दो, इन दोनों को ऐड करोगे तो two A upon root seven by two is equal to two आ गया। तो ए आपका रूट सेवन बाई टू आ गया, डी आपका हाफ आ जाएगा। तो सारी साइड्स निकल गई आपकी, सारी साइड्स निकल गई। अब ट्राइंगल फिर से बनाइए, ठीक है। ये ए माइनस डी, ये थीटा, ये ए प्लस डी और ये ए। अब एरिया कितना आ जाएगा, half A into A plus D into sine theta, यही होता है। तो हाफ ए आ गया आपका root seven by two, A plus D कितना आ गया, root seven plus one by two, sine theta आपका दे रखा है root seven minus one by four, ठीक है। तो डेल्टा कितना आ गया देख लीजिए अब आप, root seven plus one into root seven minus one six हो जाता है। एक इसको थ्री लिख दिया मैंने, तो three root seven by sixteen हो गया, ये एरिया हो गया। अब आपसे क्या पूछा है, सिक्सटी फोर ए का स्क्वायर, तो sixty four delta basically four root three, sorry four twelve root seven हो गया। तो ट्वेल्व रूट सेवन का स्क्वायर कितना हो गया, one forty four into seven which is one thousand eight. फिर उसके बाद ये तो एरिया हो गया। अब एरिया के बाद आप लोगों से क्या पूछा था, सरकम रेडियस। सरकम रेडियस क्या होता है, डेल्टा बाय एस। तो three root seven upon sixteen. अब डेल्टा एस कितना हो गया, थ्री ए बाई टू हो गया ना, तो three into root seven by four.
तो वन बाय फोर हो गया। तो सरकम रेडियस कितना आ गया इसका? पॉइंट टू फाइव। तो बेसिकली प्योर एसओटी का क्वेश्चन था ये। तो मैं फिर आप लोग को दोस्तों ये ज्ञान देना चाहूँगा, एसओटी के अंदर आप लोग straight R, small R, capital R, delta, sine rule, cosine rule, ये पाँच चीजें डेफिनेटली करें, बाकी आप चीजें चाहें तो छोड़ सकते। ठीक है गाइस, तो आई होप आप लोगों को बहुत ज्यादा अच्छा लगा ये भी।